नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज़ में बायोकेमिस्ट्री के क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है अपने पास में, रिकेट्स निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण होता है? तो अगर रिकेट्स की अगर हम बात करें डिफिशियंसी, तो रिकेट्स जो है हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, उस बीमारी का नाम है, हिंदी में सूखा रोग कहते हैं, जो कि विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी का साइंटिफिक नेम कैल्सीफेरॉल है, कैल्सीफेरॉल। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Explain example of invert sugar, प्रतीप शर्करा का उदाहरण है। तो प्रतीप शर्करा की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं सुक्रोज होता है, जिसको द्राक्ष या गन्ने की शर्करा बोलते हैं। जब इसका जल अपघटन होता है तो एक एंजाइम लगता है, इसका नाम है इन्वर्टेज। इन्वर्टेज है ना, इन्वर्टेज नाम का, तो इन्वर्टेज नाम का एंजाइम लगता है। तो ये जब टूटता है तो ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज के साथ निकलता है फ्रक्टोज, है ना। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों का इक्वी मोलर सॉल्यूशन जो होता है, सम अणुक जो मिश्रण होता है, उसी को हम बोलते हैं इन्वर्ट शर्करा या प्रतीप शर्करा। तो ये महत्वपूर्ण एक अभिक्रिया होती है जिसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों के विलयन पाए जाते हैं, अणु पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पेप्टाइड बंध है? पेप्टाइड लिंकेज के बारे में पूछा है। तो C double bond O N H, इसको हम कहते हैं पेप्टाइड बंध। और पेप्टाइड बंध आपको दिख रहा है सी ओ एन एच, सी वाले में पेप्टाइड बंध। प्रोटीन के अणु जो होते हैं उनके अंदर पेप्टाइड बंध पाए जाते हैं। अमीनो एसिड आपस में जुड़ते हैं तो जो बंध बनता है उस बंध को क्या बोलते हैं? पेप्टाइड बंध, सी ओ एन एच। अगला, निम्न में से कौन सा आरएनए में नहीं पाया जाता है? आरएनए ना, which of the substance below is not present in RNA. तो आरएनए के अंदर हमको क्या नहीं मिलेगा? थायमीन। क्यों? क्योंकि थायमीन तो खुद विटामिन है, विटामिन बी वन जो है उसी का नाम क्या होता है? थायमीन। जबकि यूरेसिल, राइबोसोम और राइबोज और फास्फेट, देखो ना आर, आर मतलब राइबोज शुगर है, है ना, तो राइबोज भी होता है, यूरेसिल भी होता है और फॉस्फेट भी पाया जाता है। जो नहीं पाया जाता वो कौन सा है? विटामिन। विटामिन बी वन का नाम ही क्या है? थायमीन। तो आंसर हो गया ए। सो साबुन है, सोप is, तो साबुन क्या है? वसीय अम्ल का लवण है, सॉल्ट ऑफ फैटी एसिड। अगर सोडियम लवण होता है, सोडियम लवण, कौन सा लवण? सोडियम लवण, या होता है पोटेशियम। तो यह है नहाने का और यह है कपड़े धोने का। कपड़े धोने का जो साबुन होता है वो हार्ड होता है और ये वाला नहाने का ये होता है सॉफ्ट। तो इसका फॉर्मूला होता है R C double O N A और इसका होता है आर सी डबल ओ के।
तो हमारे पास में वसीय अम्ल का मिश्रण जो है वो साबुन है, बी वाला करेक्ट आंसर। अगला, निम्नलिखित में से कौन से समूह से संबंधित नहीं है? वसा से संबंधित, from which group the fat belongs, वसा से संबंधित कौन है? तो देखिए वसा की अगर हम बात करें तो वसा होती है अम्ल, वसीय अम्ल और एल्कोहल जब आपस में मिलते हैं तो यहाँ पर R C double O R बनता है, जिसको हम कहते हैं रासायनिक रूप से एस्टर। ये एस्टर जो है, वसा जो है रासायनिक रूप से क्या है? एस्टर। तो वसा का संबंध किससे है? एस्टर से, इसलिए सही आंसर कौन सा है? सी वाला। अगला प्रश्न देखते हैं, तेल या वसा का साबुनीकरण करने पर, जैसे तेल है या वसा है उसका साबुनीकरण करते हैं, तो ये लिया मैंने तेल, तेल की क्रिया मैंने किससे कराई? क्षार से। तो क्षार से कराने पर हमको यहाँ पर मिलता है साबुन जो कि लवण है, और उसके साथ में प्राप्त होता है ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल है ना, C H two O H, C H O H और सी एच टू ओ एच, ये प्राप्त होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? ग्लिसरॉल। तो सही आंसर कौन सा हो गया है? डी वाला। कौन सा है? डी वाला। अगला प्रश्न है, toilet soap is a mixture of, toilet साबुन मतलब साबुन के बारे में पूछा है, तो साबुन क्या होता है? तो potassium salt of fatty acid, वसीय अम्ल का पोटेशियम लवण, अभी अभी हमने देखा था, ठीक है। तो सही आंसर होता है बी वाला। अगला प्रश्न, दूध में, दुग्ध में, मिल्क में कौन सा डाइसेकेराइड होता है? तो crop production, sorry animal husbandry में भी डेयरी साइंस के अंदर बहुत पूछा जाता है। तो डाइसेकेराइड जो होता है उसका नाम क्या है? लैक्टोज। और आप जानते हैं लैक्टोज को बनाने के लिए एक अणु ग्लूकोज का लगता है, साथ में एक लगता है गैलेक्टोज का। ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये दोनों एक एक अणु मिलकर क्या बनाते हैं? लैक्टोज। तो लैक्टोज जो है दूध में पाई जाने वाली डाइसेकेराइड है। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिलकर शक्रोज बनाएंगे, ग्लूकोज और ग्लूकोज का अणु मिलकर आपको क्या बनाकर देंगे? माल्टोज। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन को पहचानिए जो रक्त में कमी होने से प्रजनन शक्ति, decrease the reproductive power. Vitamin E जो है, विटामिन ई पहले ऑप्शन में है जो प्रजनन के लिए, प्रोडक्शन के लिए जरूरी है, फर्टिलिटी के जरूरी है। अगर ये नहीं होगा तो स्टर्लिटी आएगी, इसीलिए इसको इंटर एंटी स्टर्लिटी फैक्टर, बंध्यता, प्रतिबंध्यता कारक, बंध्यता को रोकने वाला कारक कहते हैं। विटामिन डी कमी से होती है रिकेट्स, क्या होता है? रिकेट्स। विटामिन ए की कमी से होती है, अगर हम बात करें विटामिन ए की तो इसकी कमी से होती है नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी नाम की बीमारी। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होती है, दांतों से खून बाहर आता है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो हमें इसकी कमी से बंध्यता आती है, इसकी कमी से हड्डियां कमजोर होती है, इसकी कमी से दिखाई नहीं देता है और इसकी कमी से दांतों से खून आना शुरू होता है, जिसको बोलते हैं स्कर्वी। तो आप आसानी से याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा बाईयूरेट नहीं देता है? Biuret test are not given. Carbohydrate biuret नहीं देता है, ये देता है मॉलिस टेस्ट। कौन सा देता है? मॉलिस टेस्ट। अगर हम बात करें मॉलिस परीक्षण देता है। बायूरेट परीक्षण कौन देगा? पेप्टाइड देगा, यूरिया देगा और प्रोटीन। क्यों? क्योंकि बायूरेट परीक्षण वही देते हैं जिनमें peptide C double bond O N H बंध पाया जाता है। तो पॉलीपेप्टाइड भी देगा, यूरिया भी देगा और कौन देगा? प्रोटीन। जो नहीं देता है वो कौन है? कार्बोहाइड्रेट। तो सही आंसर कौन सा हो गया? ए वाला। अगला प्रश्न, रेफिनोज। रेफिनोज इज, तो रेफिनोज जो है वो ट्राइसेकेराइड है। इसको बनाने के लिए एक ग्लूकोज लगता है, एक गैलेक्टोज लगता है और एक लगता है फ्रक्टोज। ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज, यह तीन एक एक अणु मिलकर हमें क्या देंगे? रेफिनोज, जो कि एक क्या है? ट्राइसेकेराइड। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन धातु परमाणु होता है? Which of the following vitamin contains metal atom? तो विटामिन बी बारह जो होता है इसका नाम होता है साइनोकोबालामिन। और साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर क्या होता है? कोबाल्ट। कोबाल्ट नाम की धातु पाई जाती है, जिसको कहते हैं साइनोकोबालामिन, जो कि विटामिन बी बारह में होता है। विटामिन बी बारह में कौन मिलेगा? साइनोकोबालामिन, विटामिन बी बारह। तो धातु का अणु किसमें मिलता है? विटामिन बी बारह में। इसी को हम एनिमल प्रोटीन फैक्टर, जंतु प्रोटीन कारक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जंतु प्रोटीन कारक। आगे बढ़ते हैं। ग्लूकोज और फ्रक्टोज को खालिस्तान की उपस्थिति में इथेनॉल में परिवर्तित किया जा सकता है। ग्लूकोज और fructose are converted into ethanol in the presence of, तो किसकी प्रेजेंस में करते हैं? तो वह कौन है? जाइमेज। जाइमेज नाम का जो एंजाइम है वह ग्लूकोज या फ्रक्टोज आपके पास होगा तो उसको वो इथेनॉल में बदलता है। किसमें बदलता है? इथेनॉल, शराब बनाने के लिए जिसका उपयोग किया जाता है वो कौन है? जाइमेज। शायद हमने पुराने क्वेश्चंस पेपर में भी ये बात पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मृदु साबुन क्या होता है? सॉफ्ट साबुन, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था। सोडियम लवण की पोटेशियम लवण, तो हमने कहा था पोटेशियम लवण। पोटेशियम लवण कौन सा है? वो मृदु सॉफ्ट है। और अगर हार्ड पूछता तो हम क्या बताते हैं? सोडियम लवण। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा डाइसेकेराइड है? Which among the following is disaccharide? तो डाइसेकेराइड में हमने उदाहरण देखा फ्रक्टोज बिल्कुल यही है, अभी बताया था। ग्लूकोज नहीं, फ्रक्टोज नहीं, गलती हो गई, माफ कर दिए। फ्रक्टोज तो जो है मोनोसेकेराइड है। स्टार्च ये मोनो है, ये कौन है? पॉली है, पॉली। ये सेलुलोज भी क्या है? पॉली है। आया लैक्टोज, दुग्ध शर्करा, ग्लूकोज और ग्लैलेक्टोज से मिलकर बना है, अभी थोड़ी देर पहले कहा था। तो लैक्टोज जो है वह डाइसेकेराइड की श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षार वसा के बीच में अभिक्रिया को कहा जाता है। अभी पढ़ाया था base reaction between alkali and fat, तो हमने लिखा था फैट यहाँ पर बेस या अल्कली से क्रिया करता है तो इसको बोलते हैं सेपोनिफिकेशन। यहाँ पर जो बनता है वो सोप बनता है और यहाँ पर आता है ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल क्या बनता है? ग्लिसरॉल। प्रोग्राम का नाम क्या है? So saponification, B is the correct answer. अगला क्वेश्चन, कौन सा विटामिन सी है? अभी अभी मैंने कहा था विटामिन सी, विटामिन सी जो है वो है एस्कॉर्बिक एसिड, जो कि खट्टे फलों में होता है, इसलिए सही आंसर कौन सा हो गया? सी वाला। अगला question, which one of the following test is used for detection of starch in given sample and what is the expected observation? निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण स्टार्च का पता लगाने के लिए उपयोग किया जाता है? स्टार्च माने कार्बोहाइड्रेट, और अभी अभी पढ़ाया था कि कार्बोहाइड्रेट के लिए कौन सा परीक्षण लगता है? मॉलिश। तो इसका सही आंसर कौन सा हो गया? मॉलिश परीक्षण, जिसमें हमको कैसा रंग मिलता है? बैंगनी, वॉयलेट कलर की क्या मिलती है? रिंग। अगर ब्लू लेक की बात करें तो ब्लू लेक जो है वो एल्यूमिनियम के लिए होता है। ये अगला इसके ऊपर नेल्सलर, ये अमोनिया के परीक्षण के लिए होता है। ये मैग्नीशियम और जिंक के लिए उपयोग होता है, परंतु कार्बोहाइड्रेट के लिए जो होता है वो कौन सा है? मॉलिश। अगला प्रश्न देखते हैं, कॉलम में मैच करना है। हमारे पास में लिखा है स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज, उसके बाद में है टायरोसिनेज, ट्रिप्सिन और phenyl alanine hydroxylase. Phenyl alanine hydroxylase, phenyl alanine hydroxylase की डिफिशियंसी से अगर हम बात करें तो एक बीमारी होती है फिनाइल कीटोन यूरिया, मतलब Z के साथ में जो मैच करेगा वो कौन करेगा? आर। ये Z के साथ में आर मैच कराना है। फिर अगर हम बात करें तो हमारे पास में क्या है? ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन के बाद में अगर हम बात करें तो ट्रिप्सिन एक प्रकार का क्या है? एंजाइम। एंजाइम क्या करता है? प्रोटीन को तोड़ता है, अमीनो अम्लों में बदलता है, है ना। छोटी आंत के अंदर ट्रिप्सिन नाम का एंजाइम निकलता है जो प्रोटीन को ब्रेक करके अमीनो एसिड निकालता है। तो ट्रिप्सिन किसमें लिखा है? वाई में। वाई का मैच कौन करेगा? वाई का मैच करेगा पी वाला, तो वाई का मैच हो गया पी। उसके ऊपर कौन है? टायरोसिनेज। टायरोसिनेज जो है वह एल्बिनिज्म बीमारी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। टायरोसिनेज नहीं होगा तो जो रंजकहीनता एल्बिनिज्म बीमारी आती है, तो एक्स के साथ में कौन आ गया, एस आ गया। अब डब्ल्यू जो है, डब्ल्यू, डब्ल्यू स्ट्रेप्टोकाइनेज, तो स्ट्रेप्टोकाइनेज जो है वह रक्त का थक्का घोलता है और दिल के दौरे पड़ने से रोकता है। तो इसके लिए कौन है, क्यू। डब्ल्यू के साथ क्यू, डब्ल्यू के साथ क्यू, मतलब बी ऑप्शन में मैच कर गया है, तो B is the correct answer. Streptokinase रक्त के थक्के घोलता है और रक्त के थक्के घुल जाएंगे तो बॉडी के अंदर ब्लड का फ्लो आसानी से होगा, हार्ट अटैक का खतरा रोकेगा। कौन रोकेगा, तो वह है स्ट्रेप्टोकाइनेज। आगे बढ़ते हैं, प्रोटीन बायोपॉलीमर है, बिल्कुल सही बात है, protein are biopolymer. Protein structure is studied in four different level, बिल्कुल प्रोटीन के अंदर चार प्रकार की संरचनाएं होती हैं। प्रोटीन संरचना को चार अलग-अलग स्तरों पर अध्ययन किया जाता है। प्रोटीन की द्वितीयक संरचना सेकेंडरी स्ट्रक्चर के बारे में बोला है, किससे संबंधित है, है ना। Secondary structure of protein refers to the manner in which the polypeptide chain are folded to given it shape, A option. दूसरा है the determination, determination of number of polypeptide chain, their arrangement in the protection of molecule, the sequence in which the amino acid are linked in polypeptide chain. Fourth है the structure due to folding and coiling of the polypeptide chain producing three dimensional structure. तो देखिए ये थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर जो फोल्डिंग से रिलेटेड है, तीन आयामी संरचनाओं का निर्माण करने के लिए पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को मोड़ना और कुंडलीकरण, ये फोर्थ स्ट्रक्चर का काम है। देखो सबसे पहले वाले स्ट्रक्चर में क्या होता है, ये एमिनो एसिड एक दूसरे से अटैच होते हैं, अटैच होंगे तो पॉलीपेप्टाइड की क्या बनेगी, चेन। तो वह क्रम जिसमें एमिनो अम्ल पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में जुड़े होते हैं, ये है पहला स्ट्रक्चर डिसाइड करता है। द्वितीय संरचना में पॉलीपेप्टाइड इससे आकार देने के लिए वह तरीका जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को मोड़ा जाता है। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला की संख्या का निर्धारण और संरक्षण अणु, तो ये होता है तीसरी संरचना में, ये होता है दूसरी में, और ये वाला प्रोग्राम होता है चौथी संरचना में। कौन सी संरचना में, चौथी। तो पहली में ये बनेंगे, दूसरी वाली में इसे आकार देने के लिए वह तरीका जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को मोड़ा जाता है। तीसरी में एक से ज़्यादा श्रृंखलाएं आती हैं और वो आपस में जुड़ती हैं, और बहुआयामी संरचना बनाने के लिए चौथी वाली जिम्मेदार है। तो ये चारों संरचनाओं के बारे में इसमें जानकारी दी गई है। तो इसका सही आंसर हमारे लिए कौन सा हो रहा है, ए वाला।
अगला प्रश्न देखते हैं। कार्बोहाइड्रेट में CHO प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले कार्बनिक यौगिक का एक वर्ग है, बिल्कुल सही बात है। यह मुख्य रूप से पौधों द्वारा उत्पादित होता है। कौन सा बहुशर्करा, कौन सा बहुशर्करा पॉलीसेकेराइड जो मानव के यकृत में, तो मनुष्य के यकृत में जो स्टोर होता है उसका नाम क्या है? ग्लाइकोजन। कार्बोहाइड्रेट अगर हम बात करें कार्बोहाइड्रेट की, तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है प्लांट्स के अंदर, पौधों के अंदर स्टोर होता है in the form of starch. किसके रूप में संग्रहित होगा? स्टार्च के रूप में। जबकि एनिमल के अंदर, जंतुओं के अंदर यही कार्बोहाइड्रेट स्टोर होता है in the form of glycogen, in the form of glycogen. तो प्लांट स्टोर हुआ स्टार्च के फॉर्म में, एनिमल के अंदर जो है कार्बोहाइड्रेट स्टोर होता है ग्लाइकोजन। और ग्लाइकोजन एनिमल के अंदर कहाँ पर स्टोर होता है? तो उसके लिए दो प्लेसेस हैं, एक तो हो गया लीवर और दूसरा होता है मसल्स, मांसपेशियों में और यकृत में। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? यकृत, वहां पर स्टोर होता है in the form of glycogen. इसलिए ग्लाइकोजन को एनिमल स्टार्च भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? Animal starch. चलो अगला प्रश्न देखते हैं। रेशम प्रोटीन से बना होता है। रेशम के धागे में, भाई रेशम जो है ये लिखा है silk is composed of protein, बिल्कुल सही बात है, प्रोटीन का बना है, जिसमें 80%, तो 80% कौन सा प्रोटीन है? फाइब्रोइन प्रोटीन है मैक्सिमम अमाउंट, और लगभग 20% के करीब कौन सा मिलेगा? सेरेसिन प्रोटीन। तो 80% का फाइब्रोइन सबसे ज्यादा होता है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? डी वाला। अगला, कैरोटीन बालों में होता है, है ना। एंजाइम जैविक उत्प्रेरक है, एंजाइम आर बायोलॉजिकल कैटालिस्ट, बिल्कुल सही बात। विच आर बेसिकली प्रोटीन, बिल्कुल प्रोटीन के बने होते हैं, जो मूल रूप से किसके बने हैं? प्रोटीन के। Without enzyme all the life process would occurs very slow. Enzyme के बिना जो लाइफ की प्रोसेस है बहुत स्लो, क्योंकि वो तो कैटालिस्ट है, प्रोग्रेस को, फिनोमेना को तेज कराते हैं। Would not to be able to sustain life, जिसके बिना जिंदगी बनाए रखना सक्षम नहीं है। Also deficiency of certain enzyme causes the disorder in human being. अगर एंजाइम नहीं होंगे तो ह्यूमन बीइंग में डिसऑर्डर आएंगे, बीमारियां आएंगी, बिल्कुल सही बात है। The deficiency which one of the following enzyme cause the disorder of albinism. Albinism रंजकहीनता बीमारी किसके कारण होती है? अभी अपन ने पुराने क्वेश्चन में भी देखा था, एल्बिनिज्म रंजकहीनता के लिए जो जिम्मेदार है वह कौन है? टायरोसिनेज। इसलिए सही आंसर कौन सा हो गया? टायरोसिनेज। और फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज अगर हम बात करें तो इसके कारण P K U, phenyl ketonuria बीमारी होती है, और ये दोनों एंजाइम की डिफिशियंसी से होने वाली बीमारियां हैं। अगला देखते हैं, अमीनो अम्ल प्रोटीन अणुओं के निर्माण खंड है, बिल्कुल सही बात है। Amino acids are the building blocks of protein, क्योंकि प्रोटीन बनाने के लिए एमिनो अम्ल ही चाहिए। The contain C double H, बिल्कुल एसिड ग्रुप होता ही है, साथ ही साथ कौन होता है, एन एच टू होता है, एड अ साइड चेन, बिल्कुल उसके अंदर एक जो होता है सी डबल ओ एच है और एक होता है एन एच टू एमिनो समूह और एक होता है कार्बोक्सिलिक समूह। R is attach to alpha, R is attach to alpha, तो ये वाला कार्बन क्रियात्मक समूह का पड़ोसी कार्बन अल्फा होता है, इससे कौन अटैच है, आर, ठीक है। तो आर सी एच, ये लिखा सी और ये लिखा एच, ये लगा दिया सी एच, एन एच टू और C double H, in which this cases the amino acid we be achiral. Achiral बनाना है मुझे, है ना, अकायरल बनाना है, इसका मतलब है कि हमको किरेल कार्बन नहीं होना चाहिए बनाना। तो उसके लिए मुझे इस आर को क्या बनाना पड़ेगा, तो इस आर को मुझे लिखना पड़ेगा एच। इस आर को जब मैं एच लिखूंगा तभी तो ये क्या बनेगा, अकायरल बनेगा, इसीलिए आर की जगह क्या लगाना पड़ा, एच। तो सही आंसर कौन सा हो गया, ए वाला, ठीक है। चलो सबसे सिंपल वाला होता है, अगर एच लिखा, इसका नाम क्या है, ग्लाइसिन। सरलतम अमीनो अम्ल का नाम है ग्लाइसिन और ये प्रकाशीय रूप से प्रकाशीय अक्रिय होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। ऑप्टिकली क्या है, इनएक्टिव, जिसका नाम हम बोल रहे हैं वो है अमीनो एसिड, जिसका नाम है ग्लाइसिन। इसके अलावा सारे एमिनो एसिड ऑप्टिकली एक्टिव मिलेंगे आपको, प्रकाशीय सक्रिय मिलेंगे, सबके अंदर आपको कायरल कार्बन मिलेगा। कौन सा कार्बन, कायरल। आगे बढ़ते हैं, वैक्स, ये वैक्स है ना, मोम जिसको बोलते हैं, तो मोम भी जो है वो हम बात करते हैं मधुमक्खी के छत्ते से क्या मिलती है, मोम। और मछली के शरीर पर भी क्या लगी रहती है, मोम। तो मोम, steroid and some vitamins like vitamin A D E K, ये सब वसा में घुलते हैं। Are made up one of the following biomolecule listed below. ये ए डी के, वैक्स, स्टेरॉइड, ये विटामिन ए डी के कौन से जैव अणु से संबंधित है ये पूछा है। तो हम बात करें तो मोनोसेकेराइड नहीं, मोनोसेकेराइड तो नहीं है, न्यूक्लिक एसिड नहीं है, पॉलीसेकेराइड नहीं है। इनका संबंध किससे है, लिपिड से। लिपिड से किससे संबंधित है, ये सारी चीजें लिपिड से संबंधित है, इसलिए सही आंसर कौन सा है, डी वाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चीनी में कितने परसेंट, चीनी कितनी है भाई, चीनी कम है, चीनी कम है, है ना। हनी, हनी के अंदर शुगर कितना है, तो शहद में चीनी अठहत्तर परसेंट होती है। कितने परसेंट, अठहत्तर, लगभग अस्सी होती है, अपन ने अठहत्तर लगाया है। चलो अगला, Enzyme interconnection lock interaction lock and key model, ताला, लॉक माने ताला एंड की, की मतलब चाबी, ताला चाबी सिद्धांत है ना, lock and key model of enzyme interaction are proposed by, तो ये एमिल फिशर ने दिया है। किसने दिया है? फिशर ने। जबकि यहाँ पर अगर हम बात करें तो बिडल और टोटम ने एक एंजाइम एक थ्योरी देकर रखी, एक एंजाइम एक जीन थ्योरी, एक जीन एक enzyme theory are proposed by Beadle and Tatum. तो ये एक सिद्धांत पूछा था जो कि हमारे पास में ताला चाबी सिद्धांत है, वो एमिल फिशर नाम के साइंटिस्ट ने दिया है, जो एंजाइम की एक्टिविटी, एंजाइम की क्रियाविधि से संबंधित है। एंजाइम जो है वह क्रियाकारक को उत्पाद में बदलता है। तो क्रियाकारक को उत्पाद में, ये ई फॉर एंजाइम है, ये दोनों आपस में क्रिया करते हैं, उत्पाद बनता है जिसको हम प्रोडक्ट बोलते हैं। तो कैसे बदलते हैं इसके संबंध में जो थ्योरी है ताला चाबी सिद्धांत, वो किसने दी थी? एमिल फिशर ने। उसने कहा था कि जिस तरह से एक ताले को खोलने के लिए एक विशिष्ट चाबी की जरूरत पड़ती है, उसी तरह से एक विशिष्ट क्रियाकारक को उत्पाद में बदलने के लिए एक विशिष्ट एंजाइम की जरूरत पड़ती है। अगला प्रश्न, कौन सा हमारे दैनिक जीवन में उपचयन, उपचयन मतलब oxidation, oxidation reduction in daily life. पहला क्या है? कोरोजन, अच्छा जंग लगना, और दूसरा क्या है? रेंसिडिटी, रेंसिडिटी मतलब दुर्वासिता। देखो तुम लोहे को हवा में खुला छोड़ दो तो उसका ऑक्सीकरण होता है और उसको जंग लग जाती है, तो ये भी दैनिक जीवन की क्रिया है। दूसरा, अगर तुम तेल या घी को मतलब वसा को हवा में खुला छोड़ दो तो उसका भी ऑक्सीकरण आता है और उसके अंदर से दुर्गंध आना शुरू होती है, और दुर्गंध आना विकृत गंधिता या दुर्वासिता उसको हम कहते हैं इंग्लिश में रेंसिडिटी। तो दोनों क्रियाएं जो है दैनिक जीवन में होती है और ऑक्सीकरण के कारण ही संपन्न होती है, इसलिए सही उत्तर हो गया ए और बी दोनों। निम्नलिखित में से कौन सा कथन एंजाइम के बारे में गलत है? Which of the following statement about enzyme is incorrect? गलत बात ढूंढना है। Ligase enzyme, ligase enzyme catalyst linkage together the two compound. Ligase, ligase जोड़ने वाला है ना, इसीलिए तो, तो दो को जोड़ने के लिए कौन है? लाइगेज जिम्मेदार है। उच्च तापमान पर एंजाइम कुशलता से क्रिया करते हैं, ये बात गलत है, गलत पूछा था अभी, क्योंकि उच्च तापमान पर तो एंजाइम नष्ट हो जाते हैं, एंजाइम नष्ट हो जाएगा तो क्रियाएं बंद हो जाएगी और जीव की मृत्यु हो जाती है। इसीलिए हम दूध को जब उबालते हैं तो उसके अंदर के सारे बैक्टीरिया मर जाते हैं, मर जाते हैं, ठीक है। लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन के होते हैं, बिल्कुल सही बात है। जिंक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम के कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, बिल्कुल कार्बोक्सीपेप्टाइडेज जो है उसके साथ में सहकारक के रूप में कौन होता है? सहकारक के रूप में कौन होता है? जिंक। और ये कार्बोक्सीपेप्टाइडेज प्रोटियोलाइटिक, प्रोटियोलाइटिक मतलब एमिनो एसिड बनाने का काम करता है, प्रोटीन तोड़ने का काम करता है, जो कि छोटी आंत में निकलता है। कहां पर निकलता है? छोटी आंत में।
अगला प्रश्न, किण्वन प्रक्रिया के प्रमुख घटक क्या है? किण्वन मुख्य रूप से होता किसका है? ये लिखा है what are the major important component of fermentation process. तो फर्मेंटेशन प्रोसेस में जो सबसे इंपॉर्टेंट लगता है उसका नाम क्या है? शुगर। शुगर जिसको हम क्या बोलते हैं? चीनी, है ना। ग्लूकोज, ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट, इनका ही फर्मेंटेशन होता है, इसलिए यहाँ पर आंसर शुगर या चीनी दिया है। एल्कोहल का रासायनिक सूत्र एथिल एल्कोहल C two H five O H, यही शराब है, यही कौन है? शराब। तो सही आंसर कौन सा हो गया? ए वाला। अच्छा, यहाँ पर हमारा Bio-molecule वाला जो छोटा सा टॉपिक था वह समाप्त होता है। थोड़ा सा उन्होंने एंजाइम के बारे में पूछा, थोड़ा सा साबुन के बारे में पूछा, थोड़ा सा विटामिन, थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट और थोड़ा सा फैट, थोड़ा थोड़ा करके पूछा है। और यही हमारे कौन है? Bio-molecules. तो यहाँ पर हमारी कहानी खत्म होती है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।